जहां श्री राम करते थे पूजा, वह स्थान दुनिया के सबसे बड़े दीपक से होगा रोशन, गिनीज बुक के लिए तैयारी। रामलला का प्राण प्रतिष्ठा समारोह श्रद्धालुओं के लिए बेहद अनोखा होगा। रामघाट पर तुलसी बाड़ी में 22 जनवरी को जो त्रेता युगीन दीपक जलाया जाएगा, वह दुनिया का सबसे बड़ा दीपक होगा। 28 मीटर व्यास वाले इस दीपक को प्रज्वलित करने में 21 क्विंटल तेल लगेगा। इसे Guinness book of the world record में दर्ज कराने की तैयारी है। दीपक का नाम दशरथ दीप होगा। इसे तैयार करने में चार धाम के साथ तीर्थ स्थानों की मिट्टी, नदियों में समुद्र के जल का इस्तेमाल किया गया है। तपस्वी छावनी के संत स्वामी परमहंस ने बताया कि शास्त्रों में पुराणों के अध्ययन के बाद दीपक का आकार त्रेता युग के मनुष्यों के आकार के अनुसार तैयार कराया जा रहा है। इसके लिए 108 लोगों की टीम बनाई गई है। दीपक तैयार करने में लगभग साढ़े सात करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसके बाद ही सवा क्विंटल रुई से तैयार हो रही है। स्वामी परमहंस ने दावा किया कि यह दुनिया का सबसे बड़ा दीपक होगा। इसमें देश भर के श्रद्धालुओं की आस्था, मेहनत और श्रद्धा भी शामिल है। इससे पहले 9 मीटर व्यास का ही दीपक जलाया गया है। विश्व रिकॉर्ड में नाम दर्ज कराने के लिए Guinness book of the world record की टीम से संपर्क भी किया गया है। ये है खास। 28 मीटर व्यास है दीपक का 108 लोगों की टीम कर रही है तैयार। साढ़े सात करोड़ खर्च होने का अनुमान। 125 किलो रुई से तैयार होगी बाती। तुलसीबाड़ी में ही पूजन करते थे रामलला। स्वामी परमहंस ने बताया कि भगवान राम त्रेता युग में तुलसी बाड़ी में ही पूरे परिवार के साथ पूजन किया करते थे। सरयू के तट पर स्नान करने के बाद वह यहीं पूजन के लिए आते थे, इसलिए आज भी इसका नाम रामघाट है। सरकारी दस्तावेजों में भी इसे इसी नाम से जाना जाता है। त्रेता युग में 21 फुट थी मनुष्य की लंबाई। परमहंस के अनुसार त्रेता युग में मनुष्य की लंबाई 21 फुट यानी 14 हाथ हुआ करती थी। शास्त्रों में पुराणों में इसका वर्णन मिलता है। सतयुग में 32 फुट यानी 21 हाथ, द्वापर में 11 फुट यानी 7 हाथ होती थी। कलयुग में 5 से 6 फीट के बीच लंबाई होती है। कोलकाता से आई मशीन से पकेगा दीपक। इतने बड़े दीपक की पथाई का काम कुहार करेंगे। इसको पकाने के लिए कोलकाता से मशीन मंगाई जा रही है। ये मशीन तीन से चार घंटे में इस दीपक को पकाकर तैयार कर देगी। शोभन योग में नौ हवन कुंडों का निर्माण शुरू। प्राण प्रतिष्ठा के लिए नौ हवन कुंडों का निर्माण कार्य शोभन योग में बुधवार से शुरू हो गया। काशी से पहुंचे वैदिक ब्राह्मणों के निर्देशन में सबसे पहले चतुर्शस्त्र कुंड का निर्माण हुआ। इसे तैयार होने में छह से सात घंटे लगे हैं। चार से पाँच दिनों में कुंड निर्माण का कार्य पूर्ण हो जाएगा। काशी से आए पाँच सदस्यीय वैदिक आचार्यों का दल सबसे अंत में पद्म कुंड का निर्माण कराएगा। आचार्यों के दल में कर्मकांडी विद्वान अरुण दीक्षित, पंडित सुनील दीक्षित, अनुपम कुमार दीक्षित और पंडित गजानन जोधकर के साथ ही सांगवेद महाविद्यालय के आचार्य और यज्ञ कुंड निर्माण पद्धति के विशेषज्ञ पंडित दत्तात्रेय नारायण शामिल हैं। प्राण प्रतिष्ठा के लिए दो मंडपों में कुल नौ हवन कुंड बनाए जाने हैं।